हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं zuba'r saifi and I welcome you to my YouTube channel Orator Institute of English. So John Milton के जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं उनकी एक सीरीज चल रही है और उस सीरीज की ये थर्ड वीडियो है। इससे पहले दो वीडियोस आ चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखी हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक कर कर उन वीडियोस को देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, वहां से भी वो वीडियोस आपको मिल जाएंगी। बड़े अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसमें डिस्कस किए हैं इस वीडियो में। तो चलिए बिना वक्त को ज़ाया करें स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है तो, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ।
देखिए भाई, question number one, solitude sometimes is the best society. एकांत जो है, अकेलापन जो है, वो कभी कभार सबसे अच्छा समाज होता है, सबसे अच्छी सोसाइटी होती है। ये बात किसने कही थी?
John Milton ने पैराडाइज लॉस्ट की बुक नाइन में कही है ये बात कि solitude sometimes is the best society. Next question है, Milton was of devil's party without knowing it, who said? किसने कहा? मिल्टन जो है वो डेविल के दल के थे और उन्हें ये बात पता नहीं थी। ये टिप्पणी किसने करी है मिल्टन को लेकर? आंसर है इसका ए ब्लेक। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, Milton's devil as a moral being is as far superior to his God. देखो मिल्टन का जो डेविल है यानी पैराडाइज लॉस्ट में जो सैटन का किरदार है, अगर हम नैतिक रूप से देखें तो वो ज़्यादा बेहतर है मिल्टन की ईश्वर से। ये टिप्पणी किसने करी है पैराडाइज लॉस्ट को पढ़कर? आंसर है सी हैजलेट, विलियम हैजलेट ने कही थी ये बात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who described Milton's style as a satin brocade stiff with gold. किसी ने मिल्टन के स्टाइल को कहा है जैसे साटन पर कढ़ाई कर रखी हो गोल्ड के साथ, ऐसा स्टाइल है मिल्टन का। तो ये भी किसने कहा था? डी राले ने। ठीक है, नेक्स्ट है, Milton wrote no language, who said? किसने कहा था कि मिल्टन ने कोई भाषा नहीं लिखी? आंसर है ए जॉनसन। ठीक है, डॉक्टर जॉनसन ने कहा था भाई ये कि भाई मिल्टन ने किसी भाषा में नहीं लिखा, मिल्टन ने कोई भाषा नहीं लिखी, मिल्टन ने दिल लिखा, दिल, भावनाएं लिखी मिल्टन ने। ठीक है, खैर भाई डॉक्टर सैमुअल जॉनसन तो एक तरीके से फैन ही मान लो मिल्टन साहब के। Next question, the name of Milton is become the mark not of biography nor of a theme but of a style the most distinguished in our poetry. जो मिल्टन का नाम है वो एक मार्क बन गया, बायोग्राफी का नहीं, ना ही थीम का, बल्कि एक स्टाइल का, और ऐसा स्टाइल जो हमारी पोएट्री में सबसे ज़्यादा डिस्टिंग्विश्ड है। डिस्टिंग्विश्ड का मतलब होता है प्रतिष्ठित, यानी सबसे ज़्यादा प्रतिष्ठित स्टाइल है मिल्टन का और वो उसी के लिए मार्क बन गए हैं। टिप्पणी है राले की ए। तो बहुत सारी टिप्पणियां हैं भाई इनकी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which epic of Milton is the product of the Reformation and the Renaissance. भाई कौन सा एपिक मिल्टन का एक प्रोडक्ट माना जाता है रिफॉर्मेशन और रेनेसेंस, ठीक है, यानी पुनर्जागरण काल का। आंसर है ए पैराडाइज लॉस्ट, ठीक है, यही माना जाता है कि ये प्रोडक्ट है रिफॉर्मेशन और रेनेसेंस मूवमेंट का या उस काल का, उस एरा का। नेक्स्ट है, in Paradise Lost Milton seems to be championing the cause of. Paradise Lost में ऐसा लगता है कि मिल्टन चैंपियन बन रहे हैं किसी एक कॉज के, और वो किसके? आंसर है बी इंडिविजुअलिज्म के। अब अगर आप इंडिविजुअलिज्म को जानते हैं कि ये क्या, कौन सा दर्शन है, तो आपको एहसास होगा कि यार वाकई में सर ये तो सच बात है, पैराडाइज लॉस्ट में यही तो कर रहे हैं मिल्टन। इंडिविजुअलिज्म एक मोरल स्टांस है, पॉलिटिकल फिलॉसफी है, एक आइडियोलॉजी है, एक सोशल आउटलुक है, जिसमें इस बात पर जोर दिया जाता है किसी एक इंडिविजुअल व्यक्ति को अपने नैतिक व्यक्तित्व में निखार करने की कोशिश करनी चाहिए। और पैराडाइज लॉस्ट में मिल्टन यही समझा रहे हैं कि भैया अपने आप को सुधार लो, ठीक है। तो यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। देखो बहुत गहरा क्वेश्चन है ये, लेकिन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ चुका है, तो भाई याद रखना इस बात को। नेक्स्ट है, which doctrine is found in Paradise Lost. Paradise Lost में कौन सी डॉक्ट्राइन पाई जाती है? देखो डॉक्ट्राइन का मतलब होता है सिद्धांत, यानी पैराडाइज लॉस्ट में कौन सा सिद्धांत मिलता है ये पूछा जा रहा है। आंसर है ए फ्रीडम ऑफ विल। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है भाई ये। देखो कहते हैं ना कि जब ईश्वर सब कुछ जानता है और ईश्वर की मर्जी के बिना पत्ता भी नहीं हिलता, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब एडम और ईव ने पहली अवज्ञा करी, पहला डिसोबीडियंस किया, तो इसका मतलब वो भी ईश्वर की मर्जी से ही किया गया होगा। तो उसमें एडम और ईव दोषी नहीं है, उसमें ईश्वर दोषी है। तो सज़ा एडम और ईव को नहीं मिलनी चाहिए थी, सज़ा ईश्वर को मिलनी चाहिए थी। ये कुछ लोग दलील देते हैं, ठीक। यहाँ पर मिल्टन वही समझाते हैं कि भाई ईश्वर को पता सब था, लेकिन ईश्वर ने हम सबको फ्रीडम ऑफ विल दे रखी है, यानी हमें बता रखा है कि क्या काम करना है क्या काम नहीं करना है, ये आप खुद तय करेंगे। अब मैं किसी का कत्ल करने जाऊं, ठीक, अब मैं ये कहने लगूं कि भैया अगर मैं किसी का कत्ल कर रहा हूं तो वो ईश्वर की मर्जी है, क्योंकि ईश्वर चाहता था मैं कत्ल करूं। भाई ये कोई दलील नहीं होगी। ईश्वर ने तुम्हें पहले ये भी तो बता रखा है ना कि आप किसी को मार नहीं सकते, इतनी तो बुद्धि आपको दे रखी है ना ईश्वर ने कि कत्ल करना एक बुरा काम है, आपको वो करना नहीं है, अदरवाइज ईश्वर उसकी सज़ा देगा। तो उस कॉन्सेप्ट को मिल्टन पैराडाइज लॉस्ट में, उस सिद्धांत को मिल्टन पैराडाइज लॉस्ट में समझाते हैं और उसी को कहते हैं freedom of will doctrine. Next question है, The style of Milton is the natural expression of a soul exquisitely nourished upon the best thoughts and finest words of all ages. Whose comment is this? किसी ने एक टिप्पणी करी है, पहले तो टिप्पणी समझ लो कि जो मिल्टन का स्टाइल है वो एक नेचुरल एक्सप्रेशन है किसी आत्मा की नज़ाकत के साथ, ठीक है, जो नरिश्ड होती है बेस्ट थॉट्स से और फाइनेस्ट वर्ड से, बेहतरीन शब्दों से सभी एजेस में। आम भाषा में समझा देता हूँ, अपनी उसमें भाषा में समझा देता हूँ क्या मतलब है इस बात का कि भाई मिल्टन का जो स्टाइल है ना वो ऐसा लगता है जैसे कोई बत-, कोई आत्मा बड़ी नज़ाकत के साथ बेहतरीन विचारों को और बेहतरीन शब्दों को, जो सभी कालों में सबसे बेहतरीन विचार हैं और सभी कालों में सबसे बेहतरीन शब्द हैं, उनको पिरो रही हो। ठीक है, तो बेहतरीन टिप्पणी है। आंसर है इसका बी, पैटिसन, इन्होंने करी थी ये टिप्पणी। अगला क्वेश्चन देखिए, in the sure and flawless perfection of his rhythm and diction, he is as admirable as Virgil or Dante, and in this respect he is unique amongst us. भाई किसी ने टिप्पणी करी है मिल्टन की तारीफ करते हुए और उन्होंने कहा है, ठीक है, क्या कहा है कि in the sure and flawless perfection of his rhythm, अपने रिदम में, ठीक है, और डिक्शन में बिल्कुल फ्लॉलेस परफेक्शन है इनके पास, यानी कोई गलती की गुंजाइश नहीं है, और ये इतने ही तारीफ के लायक हैं जितने कि वर्जिल हैं और डांटे हैं, और इस रेस्पेक्ट में वो हम सब में सबसे यूनिक, सबसे अलग हैं। तो ये मैथ्यू आर्नोल्ड ने मिल्टन के बारे में कहा, मैथ्यू आर्नोल्ड ने Shakespeare के बारे में कहा, या मैथ्यू आर्नोल्ड ने वर्ड्सवर्थ के बारे में कहा है। तो आंसर है इसका ए, ये मैथ्यू आर्नोल्ड ने मिल्टन के बारे में कहा था ये बात। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Shakespeare's poetry is characterless, that is it is does not reflect the individual Shakespeare, but John Milton himself is in every line of the Paradise Lost. In the Paradise Lost, indeed in every one of his poems, it is Milton himself whom you see. His Satan, his Adam, his Raphael, almost his Eve, are all John Milton. And it is a sense of his intense egotism that gives me the greatest pleasure in reading Milton's works. The egotism of such a man is a revelation of a spirit. Whose comment is this? किसका कमेंट है ये, ये बताना है आपको। पहले तो मैं आपको कमेंट समझाता हूँ भाई, कितनी प्यारी बात कही है और कुछ हद तक सही भी है मेरे हिसाब से। सुनो पहले क्या कह रहे हैं आपसे। Shakespeare की जो पोइट्री है वो कैरेक्टरलेस है, क्योंकि वो रिफ्लेक्ट नहीं करता इंडिविजुअल Shakespeare को, यानी Shakespeare के काव्य में Shakespeare मिसिंग है।
लेकिन John Milton अपने काव्य की हर एक लाइन में है, पैराडाइज लॉस्ट की हर एक लाइन में John Milton खुद हैं, ठीक है। पैराडाइज लॉस्ट में, ठीक है, अपनी हर कविता में वो खुद हैं, मिल्टन खुद नज़र आते हैं। चाहे आप सैटन को देखो, चाहे आप एडम को देखो, राफेल को देखो, ठीक है, ईव को देखो, आपको हर जगह John Milton नज़र आएंगे, ठीक है। And it is a sense of his intense egotism, और ये एक सेंस है इसके ईगोटिज्म का, इसके अहंकार का कि मैं, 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 जो मुझे सबसे ज़्यादा मज़ा देता है मिल्टन की रचनाओं को पढ़ने में, ठीक है। ये जो इको, ईगोटिज्म है मिल्टन की, ठीक है, ये रेवोल्यूशन है किसी इंसान की आत्मा का। तो ये टिप्पणी करी थी कॉलरिज ने, ठीक है। अब कॉलरिज भी कोई छोटा मोटा आदमी तो है नहीं भाई, ठीक है। और ये बेहतरीन कमेंट है कॉलरिज साहब का, और बड़ा पूछा गया है एग्जाम्स में ये। नेक्स्ट देखिए, whose style is called grand style. बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये भी पूछा जाता है, ठीक है, कि ग्रैंड स्टाइल में कौन लिखते हैं, ठीक है। आंसर है मिल्टन, या मिल्टन किस स्टाइल में लिखते हैं ऐसे भी पूछ सकते हैं। आंसर होगा ग्रैंड स्टाइल, शानदार, लार्जर देन लाइफ, एकदम ग्रैंड स्टाइल में मिल्टन लिखा करते हैं, ठीक है। इसको मिल्टोनिक स्टाइल भी कहते हैं और इसे ग्रैंड स्टाइल भी बोलते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ज़रा। They are the original man and woman, not types but prototypes. If they were not set apart from ordinary humanity, they would not be Adam and Eve. Adam और ईव के बारे में ये किसने कही है बात कि they are the original man and woman, not types but prototypes. ये असली आदमी और औरत हैं, ये सिर्फ प्रकार नहीं है आदमी और औरत का, बल्कि ये प्रोटोटाइप्स हैं, यानी कि ओरिजिनल कॉपी हैं ये। If they were not set apart from ordinary humanity, अगर इनको साधारण इंसानियत ह्यूमैनिटी से अलग नहीं किया जाता तो ये एडम और ईव नहीं होते। ये टिप्पणी है टी एस इलियट की। इन्होंने टी एस इलियट ने एडम और ईव के बारे में ये बात कही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, to live with Milton is necessarily to earn that the art of poetry is no triviality, no mere amusement, but a high and grave thing, a thing of the choicest discipline of phrase, the first craftsmanship of structure and the most nobly ordered music of sound. किसकी टिप्पणी है ये? पहले तो टिप्पणी समझो कि कहा क्या जा रहा है, उसके बाद देखते हैं किसने कही है, क्या कही है। कि भाई टू लिव विद मिल्टन, अगर आपको मिल्टन के साथ रहना है तो इज नेसेसरीली टू अर्न, तो ये ज़रूरी है कि आप कमाएं, that the art of poetry is no triviality. पहले तो आपको ये समझना होगा कि जो काव्य की कला है
वो कोई घिसी पिटी या तुच्छ कला नहीं है। नो मेयर एम्यूजमेंट, न केवल मनोरंजन है, but a high and grave thing, बल्कि ये बहुत ही उच्च और गंभीर चीज़ है, एक ऐसी चीज़ जिसे बहुत ज़्यादा
डिसिप्लिन के साथ, ठीक है, और डिसिप्लिन के फ्रेजेस के साथ चॉइस किया जाता है। ये पहली क्राफ्टमैनशिप है, पहली कलात्मकता है स्ट्रक्चर संरचना की, और सबसे ज़्यादा नोबली ऑर्डर्ड म्यूजिक है किसी भी साउंड का, ठीक है। तो अगर मिल्टन को समझना है ना, या मिल्टन के बराबरी करनी है, या मिल्टन के साथ रहना है, तो भाई कला को बड़ी गंभीरता से लेना पड़ेगा, क्योंकि मिल्टन बड़ी गंभीरता के साथ काव्य को लेते हैं, अपनी कला को लेते हैं। और ये टिप्पणी जो है वो बैली ने की है। सी इसका आंसर है। अब ये बैली साहब कौन है भाई? इनका पूरा नाम है जॉन कैन बैली। जनवरी 1864 को ये पैदा हुए, जून 29 1931 को ये इनकी डेथ हो गई। इंग्लिश लिटरेरी क्रिटिक हैं, लेक्चरर थे, चेयरमैन थे नेशनल ट्रस्ट के, ठीक, और ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए थे, बैरिस्टर थे, और लेकिन लॉ को कभी प्रैक्टिस नहीं किया क्योंकि इंग्लिश लिटरेचर में ज़्यादा मन लगता था इनका। उन्होंने मिल्टन को लेकर ये टिप्पणी करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Milton thou shouldest be living at this hour, England hath need of thee. Who said these lines about Milton? किसने कही ये मिल्टन के बारे में ये बात? तो भाई लंदन 1802 एक पोएम पढ़ाई थी हमने, ठीक है, तो उसमें विलियम वर्ड्सवर्थ ये मांग कर रहे हैं कि मिल्टन दोबारा जिंदा हो जाओ, वापस इंग्लैंड में आ जाओ, क्योंकि इंग्लैंड के लोगों को कुछ मैनर्स सिखाने हैं और मिल्टन वो सिर्फ तुम ही सिखा सकते हो, ठीक है। Next question, O mighty mouth inventor of harmonies, O skill to sing of time and eternity, God gifted voice of England, Milton a name to resound for ages. Who praises Milton here? इन लाइनों में मिल्टन की तारीफ कौन कर रहा है? भैया आंसर है इसका सी, टेनिसन। टेनिसन ने, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने एक पोएम लिखी थी मिल्टन, उसमें वो तारीफ कर रहे हैं John Milton की, और इन लाइनों का मतलब मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। वो ये कहते हैं कि मिल्टन जो है वो इन्वेंटर ऑफ हारमोनीज हैं, यानी वो मेल मिलाप करवा सकते हैं, ठीक, और वो इतने स्किल्ड हैं कि वो टाइम और इटर्निटी का गाना गा सकते हैं। उनकी वॉइस इतनी मेलोडियस और पावरफुल है कि ऐसा लगता है कि वो God gifted organ voice of England हैं, ठीक है। तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि मिल्टन को ऑर्गन वॉइस ऑफ इंग्लैंड किसने कहा था, तो टेनिसन ने इसी पोएम में कहा था उन्हें, ये भी याद रखना आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Milton is rightly and judiciously classified with the two great epic poets of the world, Homer and Virgil. This statement is of. अगर हम राइटली बात करें, ठीक है, और बिल्कुल न्याय प्रिय होकर बात करें, तो हम मिल्टन को ना क्लासिफाइड करेंगे, मिल्टन का वर्गीकरण करेंगे दो महान एपिक पोएट्स के साथ, होमर और वर्जिल, यानी ये उनकी लीग का कवि है, होमर, वर्जिल और मिल्टन, ये एक ही मयार के कवि हैं। ये स्टेटमेंट किसका है? आंसर है बी, प्रोफेसर डॉब्सन ने कही थी ये बात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who appointed Milton to the post of Latin secretary? Milton को लैटिन सेक्रेटरी की पोस्ट पर किसने नियुक्त किया था? आंसर है ए, क्रॉमवेल ने, ओलिवर क्रॉमवेल ने, ठीक है। The जो Oliver Cromwell King Charles first के बाद गद्दी पर बैठे थे, इन्होंने सरकार बनाई थी, तो उन्होंने इस पद को, अ, मिल्टन को दिया था। नेक्स्ट है, if Milton was a Puritan he was also more than a Puritan. अगर मिल्टन एक प्योरिटन था तो वो प्योरिटन से ज़्यादा भी था। ये किसका कथन है? आंसर है सी, हचिनसन का। हचिनसन ने कहा था कि मिल्टन को आप सिर्फ एक प्यूरिटन के तौर पर मत पढ़िए, मिल्टन उससे बहुत कहीं आगे के कवि हैं।